लोकसभा सचिवालय ने कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi को नोटिस जारी किया है। सचिवालय ने बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे और संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के विशेष अधिकार हनन के नोटिस पर Rahul Gandhi से जवाब मांगा है। लोकसभा सचिवालय ने Rahul Gandhi से कहा है कि 15 फरवरी तक इस नोटिस पर जवाब दाखिल करें। इसको लेकर कांग्रेस ने नाराजगी जाहिर की है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। आज संसद की कार्रवाई से पहले कांग्रेस के नेतृत्व में विपक्षी दलों की बैठक हुई। कांग्रेस सांसद रजनी पाटिल के राज्यसभा से निलंबन के मुद्दे और Rahul Gandhi को जारी हुए नोटिस को लेकर विपक्षी दलों ने रणनीति बनाई है। राज्यसभा में विपक्ष के नेता Mallikarjun Kharge ने सरकार पर आरोप लगाया था कि केंद्र पीठासीन अधिकारियों पर गैर वाजिब दबाव डालकर सच्चाई को छिपाने की साजिश कर रही है और जेपीसी जांच की मांग को दबाने की साजिश कर रही है। कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने Rahul Gandhi को नोटिस भेजने के मामले पर आज कहा है कि जो भी Rahul Gandhi ने सदन में कहा वो सब जगह है और इसमें कुछ भी असंसदीय नहीं है। वो लोकसभा सचिवालय के नोटिस का उचित जवाब देंगे। गौरतलब है कि राज्यसभा में खड़गे के भाषण के भी कुछ हिस्सों को हटा दिया गया था, जिस पर खड़गे ने नाराजगी जताई थी। संसद के दोनों सदनों में आज हंगामे के आसार हैं। बजट सत्र के पहले हिस्से का आज आखिरी दिन है। खबरों की माने तो राज्यसभा में विपक्ष की वॉकआउट की तैयारी है। वहीं लोकसभा में राहुल को प्रिविलेज नोटिस पर हंगामा तय है। राज्यसभा के भीतर खड़गे और Rahul Gandhi के भाषणों के अंशों को हटाए जाने से विपक्ष पहले ही नाराज था। इस बीच कांग्रेस सांसद रजनी पाटिल पर सदन के भीतर का वीडियो बनाने पर निलंबन करने से ये नाराजगी और बढ़ गई है। कांग्रेस ने मोदी सरकार को निरंकुश और तानाशाह करार दिया है। आपको बता दें कि बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे और संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के विशेष अधिकार हनन के नोटिस पर जवाब मांगा गया है। लोकसभा सचिवालय ने Rahul Gandhi से कहा है कि वो 15 फरवरी तक जवाब दाखिल करें। उन पर 7 फरवरी को लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान पीएम मोदी के खिलाफ गलत, असंसदीय और भ्रामक तथ्य रखने का आरोप है। राहुल के मिले नोटिस पर आज संसद में हंगामे के पूरे आसार हैं। db live ki report.